अमर है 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 मैं कर्णनल पी एल चोधरी, चेर्मेन जेन के एक सर्विसे वेलफेर अशोशेशन, जैसे कि आज पता है हमारे वारवां के जो अटैक हुगा था, उसमें हमारे 40 जौन शहीद हुए थे, और 35 जौन हमारे गायल हुए थे, आज उनका शहीद हुगा था, इसमें ये जौन उन् बड़ा दुख का दिन भी है, इसमें उत्वे साथ घर्व का दिन भी है, हुआरे पहुजियों के लिए, क्योंकि उन्हों में देश के लिए अपने प्राणू की आहुती दी, हम अल्दो हमारी जो गौवर्मेंट है, इतने भी परिवार है, उनको जो भी कंपर्शेशन मिलना चाहिए था, सब कुछ मिल चुका है उनको, लेकिन इसके उपर हमारे देश में राजनीती बहुत हुई, बड़े दुख की बात है कि कुछ लोग इसके उपर राजनीती से क इसके परिवार हैं, उनको बड़ा दुख होता है, युकि बहु भी सोचने पर मजबूर हो जाते हैं, तो पॉलिटिशन को जब भी कोई ऐसा वारदात होती है, इसमें हमारे जवान शहीद हो जाते हैं, तो पॉलिटिशन को इन चीजों से दूर रहना चाहिए और उनको इ तो हमारी गॉवर्मेंट ने जो कदम उठाने चाहिए थे उठाये हैं, और पाकिस्तान में जाके उनको जो सबक सिखाना था सिखाया है, और ये गॉवर्मेंट ने आर्मी को काफी अजादी दे रखी है तेरे साथ दील करने के लिए, तो आज आप देखें कश्मीर के हालत में काफी सुधार आया है, ये सारी जो कोशिश है, ये हमारी पैरा मिल्टी फोर्सेज, आर्मी, जितने भी हमारे पुलिस के जवान है, ये सब उनकी कोशिश ये है, उनकी शाद्वितों से ये जो शांती आई है, इसके लिए किसने किसी कीमत चुकाई है, तो हमें पले हैं, उनकी सब का मेशा धन्यवाद करना चाहिए, उनका हमाई ने शाय ना रहना चाहिए, लेकिन हमारे देश के लोग है बहुत जल्दी इन चीजों को भूल जाते हैं, हमें उसको हर साल उनको जाद करना चाहिए, और उनको क्या जो शहीर हुआ है, उनको एक लेकिन जो परिवार हैं, उनको थोड़ी सी शान्ती मिलती है, पुड़ा सा उनका मन ठीक होता है कि चलो मेरा बेटा इस देश के लिए कुछ करके गया है, लेकिन देश इसको आज भी जात कर रहा है, लेकिन जब देश शहीदू को भूल जाता है, तो ये बहुत बड़ी, मतल है, तो इसके लिए कोई ने कोई अपनी शादत दे रहा है, तभी ये देश सुरक्षित है, तो हमें हर देश वासियों को उनको हमेशाँ याद रखना चाहिए, और उनको जब भी उनका देना आता है, सब ने आगे बढ़ चारकर इसमें हिस्सान आना चाहिए, उनको सरधा है, कोढ़ फोड़ा में मैं कुट्वा की क्या बीज़ती तरू। कड़ुआ में जो ड्रक्स है, बग्जान जागे पिलच बड़ा दुख होता है, अगर दॹश्यू आगट समस्कारक वाप शोंटे आने में ठेंगे को संसकार देंगे, तो इसो बत्यूघ दर्व द्रक्सर है चाहिए आप कितने भी रेहबिलिटेशन सेंटर खोल लो इसके लिए मैं एड्मिस्टेशन से गुजारिश करूँगा कि जितने भी ड्रग पैडलर हैं जहां कहीं भी है उनके उपर नकेल कसी जाए और उनको ऐसी सजा दी जाए ताकि आने बली उस्ते में उसकी जाद करें कि बाकी देखो कुछ कंट्रियों में ऐसे रूल बनाये हुए हैं जो ड्रक्स को डील करते हैं वो पूरी-पूरी उमर जेल में रहते हैं लेकर जहां क्या है बड़े दुख से कहना पड़ता है जो ड्रक पैडलर है दो मिने के चौर तीन मिने के बाद उसको पीएसे लगात कि इसकी तरफ ध्यान जाएं इसमें आप एक बर गुस गे तो बापस आना बहुत मुश्कल है ड्रक्स में जो गुस गया है उसका चाहे तो मौत होती है नहीं तो बापस लाना उसको बहुत मुश्कल है तो मैं जहां कि पूलिस एड्मिस्टेशन को अपने डीसी साब को भी जा रहा है हुमारा दोवगा से ड्रों से ड्रक्स सप्लाइब कर रहा है तो इसके उपर अगर रख रकी जाए तो इसको अब बड़ी बात नहीं इसको अच्छे तरीके से थीरिक विसे बेगाels कर दो कर Kiev हमारे तक हमारे देश में द्रख्स खतम बनाए पंजाब मैं डाकि क ताकि जहां जो ड्रक्स करने वाला है और जो ड्रक्स बेचने वाला है दुनों उनके उपर सक्त से सक्त कारवाई हो ताकि आने बाले उनकी पीडिया में याद रखे और तभी हम इससे निजाद पा सकते हैं नहीं तो ड्रक्स से निजाद पाना बहुत मुश्कल है तो मैं फि जो चलेगे इसकी तरफ वापस नहीं आपाओंगी. मैं पड़ा इसके बारे में पड़ा है. इसमें दस साल भी अगर आप रियाबिलिटेशन सेंटर में रखो, उस पच्चे को वापस लाना बहुत मुश्कुल हो जगा है. तो इसमें बातु के साथ मैं मेडिया का भी दन्याबाद करता हूं और जितने भी साथी जहां आ जाये हैं मैं इसका दन्याबाद करता हूं. थैंक्यू जाहिन जाबाद। मैं बवबना है. जी दि दूर्त पुलवमा के पांच्वी बर्सी पर मैं बीष जोदाओं को नम्मन करता हूं और चाहां रहां देता हूं। और यह जो आज की दिज सहादत उन्हों नहीं देश के लिए दी थी मैं अगैर्ण करता हूं। आज की दिन हमने उनको भूलनानी चाहिए आज के दिन हमने उनको सच्ची से दांजली सबने हर सीट जगा में करनी चाहिए तो दूसरा यह है कि जो सरजिल स्ट्राइक से जो हमारे देश के जो जसस्वी परदान मंतरी निर्दर भाई मोधी जी ने जो उनको दिया था यह बहुत बढ़िया है तो ऐसे ही पाकिस्तान जो नापाक हरकते करता रहता है तो इसका जवाद उसको मिलता रहेगा आए से जैसे करनल सामने बताया दस साल से पहले कुछ हालात अलग थी आज कश्मीर के हालात जम्मो कश्मीर के हालात बहुत ही विन है साब लोग सुख के स दानस ले रहे हैं और अमन है पीस है जीरो टारेम सो जो एक हमारे सरकार ने केदर सरकार ने जो नीती बनाई है तो मैं उनका भी दन्यवाद करता हो और उन परिवार को नमन करता हो कि जिन्होंने और उनको एक जो प्लबावा के जो चहीद हैं उनके सभी प्रवार को बगवान स्टेंटन करें, सद्वाबना दें, तो इनी सब्दों के साथ मैं सब का बहुत बहुत दन्यबाद करता हूं. Thank you. Thank you. That's... Thank you.